हेलो फ्रेंड, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ पोको का M2 Pro। Friend, ये पोको का M2 Pro है, जिसमें प्रॉब्लम ये है कि इसमें pattern lock लग गया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं इसमें pattern lock लग गया है। इसमें जो pattern lock लगा था वो मैं भूल गया हूँ, और दूसरा कोई भी pattern जब मैं इसमें ड्रॉ करता हूँ तो वो रॉन्ग आता है। तो फ्रेंड, pattern lock हो या password lock हो, दोनों को हम लोग hard reset करके remove कर सकते हैं। तो वीडियो को देखते रहिए।
Hello friends, Shivam mobile tech plus में आपका स्वागत है। मेरे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें। Thank you.
तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस फ़ोन को हम लोग पावर ऑफ कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर ये पावर बटन है, इसे हम दबा दिए। अब इस फ़ोन को हम लोग पावर ऑफ कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, अब हमारा फ़ोन जो है पावर ऑफ हो रहा है, हो गया। अब यहाँ ध्यान से देखिए, ये है वॉल्यूम अप बटन, ये है डाउन बटन और ये है पावर बटन। तो हम लोग को करना ये है कि वॉल्यूम अप बटन को दबा के पावर बटन को प्रेस करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम लोग वॉल्यूम अप बटन को दबा दिए और उसके बाद पावर बटन को दबा दिए। जैसे पोको लिख के आएगा पावर बटन छोड़ दिए, और फिर जैसे यहाँ ऑप्शंस आ जाएगा, आ गया। अब वॉल्यूम अप बटन को भी छोड़ दिए। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से यहाँ पर आपको डिस्प्ले पे दिखाने लगेगा ऑप्शन सब। ठीक है, अब यहाँ पर क्या करना है ध्यान से देखिए। यहाँ सबसे ऊपर में लिखा हुआ है रिबूट और सेकंड नंबर में लिखा हुआ है wipe data. तो हम लोग को वॉल्यूम डाउन बटन की मदद से wipe data पर आ जाना है। आ गए, और हम लोग को अब पावर बटन से ओके कर देना है। इसको ओके कर दिए। अब यहाँ पर लिख रहा है wipe all data और उसका नीचे भी लिख रहा है बैक टू मेन मेनू। तो हम लोग को wipe all data पर ही रहने देना है और पावर बटन से ओके कर देना है। ठीक है, अब यहाँ पर ऊपर में लिख रहा है कैंसिल और नीचे लिख रहा है कंफर्म। तो हम लोग को कंफर्म पे आना है। वॉल्यूम डाउन बटन से कंफर्म पे आ गए और पावर बटन से ओके कर देंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारा फ़ोन जो है wipe data factory reset हो रहा है। देखिए यहाँ पर लिखा गया है data वाइप्ड सक्सेसफुली। ठीक है, अब यहाँ लिखा हुआ है बैक टू मेन मेनू। तो हम लोग को बैक जाना है तो पावर बटन दबाएंगे। ठीक है, अब हम लोग मेन मेनू में आ गए हैं। अब यहाँ लिखा हुआ है रिबूट। ठीक है, तो हम लोग को फ़ोन को रिबूट करना है। तो चलिए पावर बटन को दबा के इस फ़ोन को रिबूट करते हैं। ठीक है, उससे पहले यहाँ पर एक और चीज़ मांग रहा है। यहाँ बोल रहा है रिबूट टू सिस्टम और नीचे लिख रहा है बैक टू मेन मेनू। तो हम लोग को रिबूट टू सिस्टम ही रहने देना है और पावर बटन को ओके कर देना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर फ़ोन हमारा रिबूट मोड में चला गया है। तो यहाँ पर आपको 4 से 5 मिनट लग सकते हैं। जब तक यह फ़ोन खुद ब खुद रिबूट होकर खुद ब खुद स्टार्ट ना हो जाए तब तक आपको कुछ नहीं करना है, इसे रिबूट होने देना है। फ्रेंड, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक करें और अब तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले।
और बेल आइकन भी दबा दें। फ्रेंड, मेरे चैनल पर आपको मोबाइल से जुड़े बहुत सारे वीडियो मिलेंगे जिससे आप अपने मोबाइल का प्रॉब्लम का सोल्यूशन आसानी से कर सकते हैं। फ्रेंड, मैं अपने वीडियो को थोड़ा भगा दिया हूँ ताकि यह वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। अब हमारा फ़ोन जो है कुछ देर के बाद इसी तरह से स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से खुल गया है। अब हम लोग को यहाँ पर क्या करना है, अब हम लोग यहाँ स्टार्ट पर टैप करेंगे और अपने फ़ोन को सेटअप करके चला सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम लोग आगे बढ़ के दिखाते हैं। यहाँ स्टार्ट पे टैप करेंगे, यहाँ लैंग्वेज इंग्लिश सेलेक्ट है, आगे बढ़ जाएंगे। यहाँ कंट्री इंडिया सेलेक्ट है, आगे बढ़ जाएंगे। यहाँ टर्म एंड कंडीशन पर टिक कर लेंगे और फिर आगे बढ़ जाएंगे। यहाँ 2 सेकेंड रुकेंगे, अब आगे बढ़ जाएंगे। यहाँ पर एक वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर लेंगे। अगर आपके घर में कोई दूसरा फ़ोन है तो उसमें हॉटस्पॉट स्टार्ट करके इस फ़ोन से वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर दे ताकि इस फ़ोन पर इंटरनेट चालू हो जाए। अगर आपके घर में कोई दूसरा फ़ोन नहीं है तो आप इस फ़ोन में सिम कार्ड लगा के भी नेट चालू कर सकते हैं। फिलहाल मैंने यहाँ पर वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर दिया है और हम लोग आगे बढ़ गए हैं। फिर यहाँ पर 2 से 3 मिनट आपको समय लगेगा, तो आपको वेट करना है। फिलहाल मैं अपनी वीडियो को थोड़ा सा भगा दे रहा हूँ ताकि यह वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। थोड़ी देर बाद यह ऑप्शन आगे बढ़ेगा। ठीक है, अब यहाँ don't copy करना है। ठीक है, यहाँ पे pattern मांग रहा है, यहाँ पर वही pattern मांग रहा है जो इस फ़ोन में लास्ट टाइम यूज हुआ था। अगर आपको पता है तो यहाँ पर ड्रॉ करें, आपका फ़ोन यहीं से खुल जाएगा। पर मैंने इसे ही remove करने के लिए इस फ़ोन को hard reset किया है। तो क्या करेंगे, इसका दूसरा ऑप्शन है, यहाँ आप नीचे में देखिए लिखा हुआ है use my Google account star, इस पर हम लोग टैप कर देंगे। अब हम लोग को गूगल अकाउंट का ऑप्शन देगा यहाँ पर। फिर यहाँ पर गूगल अकाउंट मांग रहा है, यहाँ पर वही गूगल अकाउंट मांग रहा है जो आपके फ़ोन में लास्ट टाइम यूज हुआ था। अगर आपको वो पता है तो यहाँ पर लॉगिन करें, आपका फ़ोन यहीं से खुल जाएगा। लेकिन अगर आपको वो भी नहीं पता है तो घबराने की कोई बात नहीं है दोस्तों, आप मेरा अगला वीडियो ज़रूर देखें, मैं उसमें आपको इस गूगल अकाउंट को बाईपास करने के बारे में भी बताऊंगा। मैं उस वीडियो का लिंक अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो फ्रेंड, मेरा अगला वीडियो ज़रूर देखिएगा, मैं आपको पूरी हेल्प करूंगा और आपके फ़ोन का यह lock को बाईपास करके दिखाऊंगा। फ्रेंड, मेरे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Thank you दोस्तों।